हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजी के बारे में स्टडी करेंगे। बोनी फिशेस की क्लास ऑस्टिकथिस को दो सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है। पहली सब क्लास है सार्कोप्टेरिजी और दूसरी सब क्लास है एक्टिनोप्टेरिजी। इससे पहले के वीडियो में हम सब क्लास सार्कोप्टेरिजी के कैरेक्टर्स और क्लासिफिकेशन देख चुके हैं। इस वीडियो में हम एक्टिनोप्टेरिजी के बारे में स्टडी करेंगे। एक्टिनोप्टेरिजी जो टर्म है वो ग्रीक भाषा के दो शब्दों एक्टिस फॉर रे और टेरिक्स फॉर फिन इनसे मिलकर बनी है। यानी कि इन फिशेस को कॉमनली रे फिन फिशेस कहा जाता है। ये सार्कोप्टेरिजियन फिशेस में जो फिन स्ट्रक्चर पाया जाता है उससे different fin structure in fishes में मिलता है। यानी कि इनके जो पेयर्ड फिन्स हैं उनमें कोई भी फ्लैशी बेसल लोब नहीं होती और ये थिन होते हैं, वेब लाइक होते हैं और फिन रेस द्वारा सपोर्टेड रहते हैं। ये फिन रेस फिन के बेस पर पाए जाने वाले स्केलेटल एलिमेंट्स जिनको रेडियल्स कहा जाता है उनसे कनेक्टेड है। साथ ही इंपॉर्टेंट ये है कि इनमें इंटरनल नॉस्ट्रिल्स बकल कैविटी से कनेक्टेड नहीं होते। कॉडल फिन हेट्रोसर्कल या होमोसर्कल टाइप का होता है। एक डोर्सल फिन पाया जाता है जो कि कभी-कभी दो में डिवाइडेड भी हो सकता है। तो ये जो रे फिन फिशेस हैं इनमें एग्जिस्टिंग फिश स्पीशीज़ की 99% स्पीशीज़ इंक्लूड की गई हैं। एक्टिनोप्टेरिजियन फिशेस जो हैं उनमें कुछ फिशेस एंशिएंट होती हैं और कुछ मॉडर्न या आज की एडवांस फिशेस पाई जाती हैं। जो एंशिएंट फिशेस हैं उनमें जो स्केलेटन है वो कार्टिलेजनस होता है। उनके कुछ कैरेक्टर्स इलाज्मोब्रैंकन यानी कि कार्टिलेजनस फिशेस से मिलते जुलते हैं, जैसे कि स्पाइरिकल का प्रेजेंट होना, एक हेट्रोसर्कल टेल फिन का पाया जाना और स्केल्स का एब्सेंट होना एक्सेप्ट पॉलिप्टेरस जिसमें कि गेनॉइड स्केल्स पाए जाते हैं। हालांकि ये जो फिशेस हैं ये बोनी फिशेस के ज़्यादा क्लोज हैं। तो सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजी में कुछ एडवांस फिशेस भी आती हैं और कुछ एंशिएंट फिशेस भी। तो इस सब क्लास को तीन सुपर ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया है। पहला सुपर ऑर्डर है कॉन्ड्रोस्टियाई, दूसरा सुपर ऑर्डर है होलोस्टियाई और तीसरा सुपर ऑर्डर है टीलियोस्टियाई। कॉन्ड्रोस्टियाई को हम पैलियोप्टेरिजियन फिशेस या एंशिएंट फिशेस बुला सकते हैं। होलोस्टियाई और टीलियोस्टियाई नियोप्टेरिजियन फिशेस या एडवांस और आज की मॉडर्न फिशेस होती। तो हम देखते हैं पहला सुपर ऑर्डर कॉन्ड्रोस्टियाई। ये जो टर्म है ये दो ग्रीक भाषा के शब्दों कॉन्ड्रोस फॉर कार्टिलेज और ऑस्टियन जिसका मीनिंग होता है बोन से, से मिलकर बनी है। यानी ये वो फिशेस हैं जो कि प्रिमिटिव रे फिन फिशेस हैं और इनमें कार्टिलेज का स्केलेटन पाया जाता है। इनमें जनरली जो माउथ ओपनिंग है वो लार्ज होती है, स्किन पे स्केल्स नहीं पाए जाते एक्सेप्ट पॉलिप्टेरस जिसमें कि गेनॉइड स्केल्स होते हैं। टेल फिन जो है हेट्रोसर्कल टाइप का होता है। सुपर ऑर्डर कॉन्ड्रोस्टीआई में दो ऑर्डर्स इंक्लूड किए गए हैं। पहला ऑर्डर है पॉलिप्टेरीफॉर्मिस और दूसरा ऑर्डर है एसीपेंसरीफॉर्मिस। पॉलिप्टेरीफॉर्मिस में पॉलिप्टेरस फिश आती है, जो इसमें कि रोम्बॉइड गेनॉइड स्केल्स पाए जाते हैं, यानी कि गेनॉइड स्केल्स जिनमें कि गेनॉइन की एक लेयर है और वो रोम्बॉइडल होते हैं शेप में, डायमंड लाइक होते हैं शेप में। पेक्टोरल फिन्स जो है इसके वो लोब्ड होते हैं। डोर्सल फिन आठ या इससे ज़्यादा फिनलेट्स में यानी छोटी छोटी पंखिकाओं में डिवाइडेड होता है। स्केलेटन वेल ऑसिफाइड होती है पॉलिप्टेरस। एसीपेंसरीफॉर्मिस जो ऑर्डर है उसमें एसीपेंसर, स्टर्जियन और पॉलीडोर पैडल फिश इंक्लूड की गई हैं, जो कि स्केललेस होती हैं जनरली, लेकिन एसीपेंसर में पांच लॉन्गिट्यूडनल रोज पाई जाती हैं बोनी स्कूट्स की, चरम पट्टिकाओं की। स्केलेटन जो इनका वो लार्जली कार्टिलेजनस होता है। तो अब हम देखते हैं इनके डायग्राम। ये है पॉलिप्टेरस जिसका कॉमन नेम है बाइचे। इसमें आप देख सकते हैं कि डोर्सल फिन फिनलेट्स में डिवाइडेड, साथ ही जो कॉडल फिन है मोर और लेस हेट्रोसर्कल टाइप। ये पेक्टोरल फिन है इसकी और साथ में इसमें स्पाइरिकल भी पाया जाए। तो ये कुछ कैरेक्टर्स हैं इलास्मोब्रैंकियल फिशेस की। एसीपेंसर स्टर्जन को देखें तो एक्सटर्नली ये बिल्कुल शार्क की तरह है। इसका कॉडल फिन भी हेट्रोसर्कल टाइप का है, यानी अपर लोब लार्जर है और जो लोअर लोब है वो छोटी है साइज में। साथ में इसमें स्केल्स नहीं है, लेकिन स्कूट्स की पांच लॉन्गिट्यूडनल रोज पाई जा रही है। इसके रोस्ट्रम पे बार्बल्स यानी कि स्पर्शक पाए जाते हैं। तो ये थी पॉलिप्टेरस और एसीपेंसर जो कि सुपर ऑर्डर कॉन्ड्रोस्टीआई की एग्जाम्पल्स।